हेलो स्टूडेंट्स, हमारी B A B S C first year की बुक चल रही थी Vector Calculus, और हमारा लास्ट टाइम जो चैप्टर चल रहा था वो था chapter number three, gradient divergence curl. इसमें हम Gradient का टॉपिक भी कर चुके हैं, डाइवर्जेंस का भी कर चुके हैं, कर्ल का भी कर चुके हैं। अब हमारे पास जो टॉपिक आया है आज के लिए वो है second order differential, differential functions. अब ऐसे फंक्शंस के साथ डील करेंगे जिनका सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव एग्जिस्ट कर रहा होगा, ठीक है। As divergence of f is a scalar function, we can find its gradient, that is gradient of divergence of f. All these are called second order differential functions. ये सारे क्या हैं? सेकंड ऑर्डर डिफरेंशियल फंक्शंस हैं। अब हमारे पास बात हो रही है laplacian operator की, सीधा डायरेक्ट ही बता रही हूँ मैं। laplacian operator क्या होता है? डेल स्क्वायर होता है हमारे पास divergence of divergence of gradient of any scalar function, ठीक है। डेल स्क्वायर, जैसे डेल के आपके पास कंपोनेंट क्या थे, I curly by curly x plus J curly by curly y plus K curly by curly z. तो डेल स्क्वायर के क्या बन जाएंगे, इसकी इसी के साथ डॉट प्रोडक्ट हो जाएगी, curly square by curly x square plus curly square by curly y square plus curly square by curly z square. ये हमारे पास है laplacian operator, ठीक है। इसके बाद हमारे पास है हार्मोनिक फंक्शन, ये डेफिनेशन जरूर करनी है। A scalar point function phi is, which is continuous and possesses second order partial derivatives is said to be harmonic if del square phi is equals to 0. अगर कोई भी स्केलर पॉइंट फंक्शन है हमारे पास फाई जो कॉन्टिन्यूस भी है और second order partial derivative possess भी करता है, मतलब उसका second order partial derivative exist भी करता है, तो हम उस स्केलर पॉइंट फंक्शन फाई को कब बोलेंगे हार्मोनिक है? अगर डेल स्क्वायर अप्लाई करने पे हमारे पास आंसर जीरो के इक्वल आ जाए तो वो हार्मोनिक फंक्शन है, ठीक है। एक हमने डाइवर्जेंस से रिलेटेड रिजल्ट पढ़ा था कि कोई भी फंक्शन आपका सोलेनॉइडल कब होता है, जब किसी फंक्शन का वेक्टर फंक्शन का डाइवर्जेंस जीरो होता है। इररोटेशनल कब होता है, जब किसी वेक्टर फंक्शन का कर्ल जीरो के इक्वल होता है। अब हमारे पास आया है कि हार्मोनिक कौन सा होता है फंक्शन, जब डेल स्क्वायर उस फंक्शन का जीरो के इक्वल चला जाता है, ठीक है। ये सारे बिल्कुल सिंपल एक बारी में पढ़ोगे आपके हो जाएंगे। ये वाला क्वेश्चन मैं नहीं करवा रही हूँ। इसके बाद इसको भी मेरे करवाने की ज़रूरत नहीं है। ये देखो सीधा आपके, अ, मतलब पर्टिकुलर दिया हुआ पॉइंट दिया हुआ, पर्टिकुलर वेक्टर दिए हुए हैं, ये आपका कैलकुलेशन का काम है, ये आप कर लोगे, ये मैं नहीं आपको करवा रही हूँ, हाथ से करके ज़रूर देख लेना। इसके बाद ये वाला भी आपका सिंपल है, सीधा आपको कर्ल निकालना आता है, Gradient निकालना आता है, सब निकालना आता है। मैं सीधा आपको करवा रही हूँ क्वेश्चन नंबर फोर से, ठीक है। उम्मीद कर रही हूँ कि आप लोग उन क्वेश्चंस को खुद कर लोगे, ठीक है।
अब देखो हमें प्रूव क्या करना है, del square of r into r vector is equals to four by r r vector where r vector is equals to x i plus y j plus z k and magnitude of r vector is equals to r. बस यहाँ आइडेंटिफिकेशन आपकी यही है, जिसके ऊपर वेक्टर का सिंबल आ गया वो वेक्टर है, जिसके ऊपर वेक्टर का सिंबल नहीं आया वो मैग्नीट्यूड वाले आर की बात हो रही है। ठीक है, डेल स्क्वायर इस पे अप्लाई करना है। डेल स्क्वायर की वैल्यू क्या होती है, क-, अ, अगर मैं पार्ट्स में इसको ब्रेक करूं, ये क्या है हमारे पास, curly square by curly x square, curly square by curly y square, curly square by curly z square. One by one लेके चलते हैं, पहले इसको सिंप्लीफाई करेंगे, इन दोनों को तो जनरलाइज कर देंगे इसी की हेल्प से। अब curly square by curly x square का क्या मीनिंग है, पहले एक बार एक्स के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव होगा, फिर, फिर से उसका एक्स के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव होगा। ठीक है, अब ये क्या था, आर इंटू आर वेक्टर का था ना डेरिवेटिव, you into we का फॉर्मूला लगा सकते हैं, यू का derivative v as it is plus u as it is v का डेरिवेटिव। ठीक है, इसके बाद curly r by curly x, हर बार बताती हूँ कि आपके पास आर स्क्वायर किसके इक्वल होता है, या आर की मैग्नीट्यूड are किसके इक्वल है, root x square plus y square plus z square. तो आर स्क्वायर क्या बन जाता है आपका, x square plus y square plus z square. ऐसी दोनों साइड एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करते हो तो आपके पास curly r by curly x आ जाता है एक्स बाय are के इक्वल, और curly r by curly y y by r के equal, curly r by curly z z by r के इक्वल आ जाता है। और आर वेक्टर हमारे पास किसके इक्वल है, x I plus y j plus z के। Curly r by curly x किसके इक्वल आएगा, पूरे का, पूरे वेक्टर का डेरिवेटिव एक्स के रिस्पेक्ट में, यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है, ये जीरो हो गया, इसका एक्स के रिस्पेक्ट में किया तो क्या आ गया, आई। ठीक है, अब ये सारी वैल्यू, इसकी वैल्यू आई आ गई है मेरे पास, इसकी वैल्यू एक्स बाय are आ गई है, पुट कर दी। अब एक बार और हमारे पास डिफ्रेंशिएट करना है एक्स के रिस्पेक्ट में, तो कैसे करेंगे, अब you into we, इसको एक फंक्शन मानो, इसको दूसरा फंक्शन मानो, r vector by r as it is, ठीक है, r vector by r as it is, x का डेरिवेटिव एक्स के रिस्पेक्ट में वन आ जाएगा, फिर एक्स एज इट इज रखा, इसका डेरिवेटिव, इसका you by we वाला फॉर्मूला आप करना चाहो तो you by we apply कर लो, you into we करना चाहो you into we कर सकते हो। You by we करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, नीचे आर स्क्वायर, ऊपर पहले ये वाला आर एज इट इज, फिर इस वाले ऊपर वाले आर का डेरिवेटिव एक्स के रिस्पेक्ट में माइनस, अब इस आर का डेरिवेटिव curly r by curly x, अब ये वाला r vector as it is, और इसका क्या हो जाएगा, curly r by curly x I. ठीक है, अब सिंप्लीफाई कर सकते हैं इसको, ये तो आर बाय are और इन दोनों को करेंगे, एक आर से एक आर कैंसिल, बचेगा क्या, x by r curly r by curly x, और इधर से क्या बचेगा हमारे पास, X into r vector by r square curly r by curly x और ये as it is. Curly r by curly x की क्या वैल्यू है हमारे पास, आई, आई वैल्यू डाल दी। करली मैग्नीट्यूड वाले की क्या है, curly r by curly x की एक्स बाय are, वो वैल्यू डाल दी। और यहाँ से फिर से curly r by curly x magnitude वाले की एक्स बाय are है, एक्स बाय are डाल दी वैल्यू, ठीक है। तो ये वैल्यू मेरे पास किसकी आई है, curly square by curly x square of r into r vector, ठीक है। अब जनरलाइज कर सकते हो, हमें क्या क्या निकालना था, curly square by curly y square भी निकालना था इसी का, curly square by curly z square भी निकालना था। कैसे जनरलाइज करेंगे, जहाँ आई है आई किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, अगर आप वाई के लिए कर रहे हो तो आई कहाँ चला जाएगा, जे पे चला जाएगा, जहां जहां वाई है वहां वहां, जहां जहां एक्स है इसमें वहां वहां वाई आ जाएगा, बाकी सारा सेम चलेगा आपका। देखो एक्स की जगह वाई आ गया, आई की जगह जे आ गया, एक्स की जगह वाई, आई की जगह जे। ऐसे ही जेड पे जब जाए जाओगे तो आई किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, इसमें जेड में, आई किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, के में, और एक्स किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, जेड में, ठीक है। ये तीनों की वैल्यू आ चुकी है। हमारा काम क्या था, इन तीनों को ऐड करने का था। ये देखो तीनों को ऐड कर दो, हमारे पास क्या बन जाएगा, ये तो आपका सीधा बनेगा three r vector by r, ठीक है। और यहाँ से क्या कॉमन आ रहा है, वन बाय आर कॉमन लोगे तो x I plus y j plus z k, ठीक है। इधर से भी कॉमन लोगे तो वन बाय आर कॉमन लिया तो x I plus y j plus z k, एक ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया। और इधर से minus one by r cube common लिया तो, और आर वेक्टर भी कॉमन लिया तो x square plus y square plus z square, ये किसके इक्वल है, आर स्क्वायर के इक्वल, ठीक है। एक आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कैंसिल, नीचे आर बच जाएगा, ये r, r vector by r, ये भी आर वेक्टर बाय are, ये three r vector by r, ये भी r vector by r. Simplify करोगे कितना आ जाएगा, four r by four r vector by r, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, divergence of gradient of r raise to the power n means del square apply करने के इस पे r raise to the power n पे आपको इसके इक्वल प्रूव करना है, ठीक है। पहले ये वन बाय वन कर रहे हैं, आप चाहो तो इकट्ठा भी कर सकते हो, कोई ऐसी दिक्कत नहीं आने वाली। मतलब जैसे पिछले में किया था, curly square by curly x square r raise to the power n plus curly square by curly y square r raise to the power n plus curly square by curly z square r raise to the power n, वहां से भी आपका आंसर सेम ही आने वाला है। इन्होंने सेपरेट सेपरेट कर रखा है तो सेपरेट कर लो। ये क्या है, स्केलर फंक्शन है तो पहले Gradient निकाल रहे हैं इसका, डेल की वैल्यू पुट की, ठीक है। जिस भी तरीके से करोगे आपका हर तरीके से आंसर आना ही आना है।
देखो क्या था हमारे पास, कर्ली बाय कर्ली एक्स किसका था, आर का था, r raise to the power n का। पहले इसका आर के रिस्पेक्ट में जाएगा, आर के रिस्पेक्ट में क्या जाएगा, n r raise to the power n minus one. ये पिछले दो तीन एक्सरसाइज पहले भी यही एग्जैक्टली यही काम हो चुका है, ठीक है। और आर का एक्स के रिस्पेक्ट में curly r by curly x, similarly n r n minus one curly r by curly y, n r n minus one curly r by curly z. ये किसके इक्वल है, एक्स बाय are, ये वाई बाय are और ये जेड बाय are. सिंप्लीफाई करोगे हमारे पास क्या आ जाएगा, एन आर, एक आर ऊपर लेके जाओगे तो N R N minus two common आ गया, अंदर क्या बचा, X I plus Y J, Y J plus Z K, ये किसके इक्वल है, आर वेक्टर के इक्वल। तो हमारे पास अभी तक gradient r raise to the power n की क्या वैल्यू आ गई है, N r raise to the power n minus two into r vector. अब इसका डाइवर्जेंस निकालना है, कर दो जी वैल्यू पुट। वैसे मेरे हिसाब से अगर आप मेरी मानो तो आप डायरेक्ट उस वाले से करोगे ना, दो दो बार डेरिवेटिव वाले तरीके से, इससे आपका ज़्यादा सही होएगा। बाकी देख लो, कोई दिक्कत नहीं है, हो तो इससे भी जाएगा। इसमें बस प्रॉपर्टी आपको याद रखनी पड़ेगी। अब डाइवर्जेंस इसका निकालना है ना, यहाँ पे क्या एक वेक्टर फंक्शन है और एक स्केलर फंक्शन है, तो divergence phi into r vector का क्या होता है, gradient phi dot r vector plus phi divergence of r vector. अब gradient of this dot r vector, ये as it is divergence of r vector. सारी वैल्यूज पुट कर दी हैं हमने, ठीक है। इसका करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, पहले आर के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव किया तो एक एन ऑलरेडी था, पावर एन माइनस टू आगे आ गई, आर की पावर क्या बन जाएगा एन माइनस थ्री, और साथ में आर का एक्स के रिस्पेक्ट में curly r by curly x. Similarly यहाँ पे curly r by curly y चलेगा और यहाँ curly r by curly z, और इसमें क्या आ जाएगा, आई वाले का आई वाले के साथ, जे वाले का जे के साथ, के वाले का के वाले के साथ। वैसे भी हमने पढ़ा था डाइवर्जेंस ऑफ आर वेक्टर किसके इक्वल होता है, थ्री के इक्वल होता है, ठीक है। तो यहाँ से जो जो कॉमन आ रहा है कॉमन ले लो, N N minus two r raise to the power n minus three common आ गया, इसकी वैल्यू पुट कर दी x by r, y by r, z by r, एक और आर डिनोमिनेटर से कॉमन ले लिया, ऊपर जाके माइनस होगी एक और पावर, ये क्या बनेगा x I plus y J plus Z K R vector बन जाएगा, r dot r, r square बना देगा फिर से, जब पावर ऐड होएँगी ये फिर से एन माइनस टू बनेगी पावर, यहाँ पे भी एन माइनस टू है पावर, फिर इनको ऐड करोगे तो हमारे पास सिंप्लीफाई करके ये आ जाएगा। कुछ नहीं है, बिल्कुल पीछे वाले जो चीजें आप अब तक पढ़ के आए हो ना Gradient डाइवर्जेंस करने में, वो सारा यूज हो रहा है इसमें।
एक और क्वेश्चन देखते हैं। Show that the function one by r where r is magnitude of r vector is harmonic function. मतलब क्या निकालना है, del square of one by r आपको जीरो के इक्वल शो करना है। इस पूरे चैप्टर में, इस पूरी एक्सरसाइज में करना ही हो, या हार्मोनिक शो करना है या डेल स्क्वायर की वैल्यू निकालनी है, del square of this is equals to this. पहले एक बार डेल अप्लाई किया, पहले इसका आर के रिस्पेक्ट में क्या आएगा, minus one by r square, r का एक्स के रिस्पेक्ट में curly r by curly x, same यहाँ यही चीज यहाँ पे, ठीक है। सारी ये बहुत पता नहीं कितनी बार ये रिपीट हुई होगी बात, ठीक है। अब ये मेरे पास क्या बन जाएगा, वन बाय आर क्यूब, ये मतलब सीधा आ जाएगा minus r vector by r cube. एक बार और डेल अप्लाई करना है, कर दो अप्लाई। अब ये फाई इंटू, अब इन्होंने फाई इंटू साई की जगह इन्होंने क्या कर दिया, वेक्टर की फॉर्म में लिख दिया, नहीं तो चलो कर सकते थे उस तरीके से भी। यहाँ पे आप वो वाली प्रॉपर्टी भी लगा सकते थे, del dot del of one by r है ना, मतलब हमारे पास ये आया हुआ r vector one by r cube minus one by r cube into r vector. ये del dot phi into r vector है ना हमारे पास, ये वाली भी अप्लाई कर सकते थे जैसे अभी पिछले क्वेश्चन में गई थी, पर इन्होंने अब जैसे कर रखा है वैसे कर दो। आर वेक्टर की वैल्यू पुट कर दी, सेपरेट कर दिया इनको। अब हर एक पे ये अलग अलग अप्लाई होता रहेगा, आई वाला आई वाले के साथ, जे वाला जे वाले के साथ, के वाला के वाले के साथ, ठीक है। अब इसका एक्स के रिस्पेक्ट में करना है तो you by we वाला फॉर्मूला लगा दिया, नीचे वाले की पावर टू, नीचे वाला एज it is, x का एक्स के रिस्पेक्ट में one, x as it is, नीचे वाले का डेरिवेटिव थ्री आर स्क्वायर और curly r by curly x. Similarly y में होएगा, सिमिलरली जेड में होएगा। अब यहाँ से जो जो चीजें कॉमन आ सकती है, जब इसको इसके साथ करोगे वन बाय आर क्यूब आएगा, इसको इसके साथ करोगे वन बाय आर क्यूब, इसको इसके साथ वन बाय आर क्यूब, ठीक है। और इसको इसके साथ लेके जाओगे तो, अ, minus three by r is to the power four, यहाँ से भी आएगा, यहाँ से भी आएगा, यहाँ से भी आएगा, इकट्ठा कॉमन ले लिया, अंदर क्या बचेगा, एक्स कर लिया आर बाय कर लिया एक्स, वाई कर ली वाई कर ली आर बाय कर ली वाई, और जेड कर ली आर बाय कर ली जेड। इसकी वैल्यू है एक्स बाय are, इसकी वाई बाय are और इसकी जेड बाय are. सारी वैल्यूज पुट कर दो, x square plus y square plus z square by r, वो फिर से किसके इक्वल है, आर स्क्वायर के इक्वल। सिंप्लीफाई करके ये क्या बनेगा, थ्री बाय आर क्यूब, एक, एक प्लस का एक माइनस का, कैंसिल होके क्या आ जाएगा जीरो। हमने क्या निकाला, ये del square of r vector by r किसके इक्वल आ गया, जीरो के इक्वल आ गया। अच्छा आर वेक्टर बाय आर नहीं, वन बाय आर, ठीक है। तो जब भी किसी का डेल स्क्वायर जीरो के इक्वल आता है तो it means वो फंक्शन कैसा बन जाता है, हार्मोनिक। आ गया हार्मोनिक। एक लास्ट क्वेश्चन और देख लो, डेल स्क्वायर किसका निकालना है, एक्स बाय आर स्क्वायर का।
डेल स्क्वायर की यहाँ भी देखो इन्होंने वही चीज, जहाँ आपको जैसे कंफर्टेबल लगे आप वैसे कर सकते हो। पहले Gradient इंटू डाइवर्जेंस वाले तरीके से करना है वैसे कर लो, और इस वाले से करना है तो इस वाले से कर लो। मुझे ये वाला बेटर लगता है तो आप इस वाले से ज़्यादा करोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, बाकी आपको जो कन्वीनियंट लगता है आप वो कर सकते हैं। ठीक है, दो दो बार डेरिवेटिव करना है। पहले इस वाली टर्म को उठाया, पहले इसका एक बार होएगा, फिर इसका फिर से एक बार और एक्स के रिस्पेक्ट में जाएगा। वन बाय are, पहले एक्स का किया तो मतलब ये क्या कर रहे हैं, x into one by r square मान के चल रहा है, you into we वाले से। एक्स का किया तो one, one by r square as it is, फिर वन बाय आर स्क्वायर का किया minus two by r cube और curly r by curly x, x as it is, इसकी value x by r simplify करके ये आ जाएगा। अब इसका फिर से एक्स के रिस्पेक्ट में पार्शियल डेरिवेटिव करना है, ठीक है, तो इसका अब एक बार फिर से एक्स के रिस्पेक्ट में पार्शियल डेरिवेटिव करना पड़ेगा ना। अब यहाँ पे क्या लग जाएगा, सीधा minus two by r cube और आर का एक्स के रिस्पेक्ट में curly r by curly x. इसको फिर से you into we वाला फॉर्मूला हम अप्लाई कर देंगे, two by r raise to the power four into x square ऐसे लिख सकते हैं, two by r raise to the power four as it is, x square का किया एक्स के रिस्पेक्ट में टू एक्स आ गया, फिर two by r raise to the power four का डेरिवेटिव पहले आर के रिस्पेक्ट में किया तो क्या आ जाएगा, minus four by r raise to the power five और फोर इंटू टू ये एट हो गया, और आर का एक्स के रिस्पेक्ट में curly r by curly x और ये वाला x square as it is. अब curly r by curly x जहां भी है वो वैल्यू पुट कर दो, एक्स बाय are simplify करके ये आ जाएगा। अब ये मेरे पास किसकी वैल्यू आई है, curly square by curly x square of x by r square. अब इसमें आप जनरलाइज नहीं कर पाओगे, क्यों? क्योंकि यहाँ तो x था तो x के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव चल रहा था, अब यहाँ अगर y होता तो आप जनरलाइज कर सकते थे और यहाँ अगर z होता तो कर सकते थे जनरलाइज, लेकिन यहाँ पे भी अब x है, अब ये तो एक कांस्टेंट की तरह काम करेगा इसमें भी और इसमें भी ये कांस्टेंट की तरह काम करेगा। हमें सिर्फ दो बार डेरिवेटिव किसका करना है y के रिस्पेक्ट में, वन बाय आर स्क्वायर का। पहले फर्स्ट टाइम किया तो हमारे पास ये वाला x तो हमारा एज it is चल रहा है, पहले इसका r के रिस्पेक्ट में किया तो minus two by r cube और r का y के रिस्पेक्ट में curly r by curly y, ठीक है, curly r by curly y क्या चल रहा है, y by r, value put कर दी। एक बार और इसका y के रिस्पेक्ट में किया, अब होएगा अलग, माइनस टू एक्स कॉन्स्टेंट की तरह ट्रीट होएगा और y into one by r raise to the power four u into v की तरह, y का y के रिस्पेक्ट में किया वन आ गया और one by r raise to the power four as it is, फिर y एज इट इज चला one by r raise to the power four का minus four by r raise to the power five और curly r by curly y, इसकी वैल्यू क्या है y बाय आर, ठीक है। अब यहाँ जनरलाइज कर सकते हो z वाले का, क्योंकि यहाँ पे भी आपका x constant की तरह ट्रीट हो रहा था, यहाँ पे भी कांस्टेंट की तरह ट्रीट हो रहा था, इसकी तरह बन जाएगा ये, जहां यहाँ y दिख रहा है वहां यहाँ z आ जाएगा, बस x हमारा एज इट इज चलेगा, ठीक है। अब हमारे पास सबकी वैल्यू आ चुकी है, इसकी भी आ गई है, इसकी भी आ गई है, इसकी भी आ गई है, तीनों की वैल्यू को ऐड कर दो, हमारे पास देखो क्या बनता है, Minus two minus two minus four और ये minus six, minus ten x by r raise to the power four और यहाँ से हाँ कुछ कैंसिल तो नहीं हो रहा, देखो। Eight x by r raise to the power six common लेने पे क्या आ गया, x square plus y square plus z square और ये किसकी वैल्यू होती है हमारे पास, आर स्क्वायर की। कैंसिल आउट होके ये क्या बनेगा, eight x by r raise to the power four और यहाँ क्या है, minus ten x by r raise to the power four, क्या बच जाएगा, minus two x by r raise to the power four. ठीक है स्टूडेंट, ये था आपका लास्ट लेक्चर चैप्टर नंबर थ्री के लिए। आपका चैप्टर नंबर थ्री भी खत्म हो रहा है और इसी के साथ ही आपकी सेकेंड यूनिट खत्म हो जाती है। ठीक है, अब इसके बाद जो आपकी फोर्थ यूनिट है, इंडेक्स नहीं है इस पेज में, चलो फोर्थ यूनिट में है ना आपका अकेला यही कर्वी लीनियर कोऑर्डिनेट वाला चैप्टर है। ठीक है, अब कर्वी लीनियर कोऑर्डिनेट वाला मैंने पूरा करवाया हुआ है। पिछले साल जब लॉकडाउन आया था तब हमारा ये मतलब यहाँ तक का हमारा ऑलरेडी ऑफलाइन क्लासेस में हो चुका था। इसके बाद वाला जो भी सिलेबस था वो ऑनलाइन क्लासेस में मैंने कवर करवाया था। तो इनकी वीडियोस अब आपको मेरे चैनल पे अपलोड होती हुई नहीं दिखाई देंगी। बाकी वाले चैप्टर्स की video, chapter number four, five and six, इनकी वीडियो डेली आपको अपलोडिंग में नहीं दिखाई देंगी। मैं ध्यान से सुन लेना क्या कहना चाह रही हूँ। जो आगे के तीन चैप्टर हैं उनकी वीडियो आपको डेली अपलोडिंग में नहीं दिखाई देंगी। आपको कहाँ जाके चेक करनी पड़ेगी, मैं डेली या लास्ट के थ्री डेज जो भी होगा तीन दिन में वीडियोस प्लेलिस्ट में ऐड कर दूंगी। Vector Calculus की प्लेलिस्ट बनी हुई है ना आपकी, रोज़ एक वीडियो या लास्ट के तीन दिन, जिन भी तीन दिनों में मैं डालती हूँ उन तीन दिनों में आपकी वो वीडियो ऐड हो जाया करेगी प्लेलिस्ट में। Vector Calculus की प्लेलिस्ट चेक करते रहना। ठीक है, आगे के चैप्टर आपको डायरेक्ट वीडियो अपलोड नहीं होगी, सिर्फ प्लेलिस्ट से जाके आपको चेक करना पड़ेगा कि हाँ आज वो वीडियो ऐड हुई है या नहीं हुई। ये आपकी पिछले साल वाली जब लॉकडाउन चल रहा था वो वाली वीडियो ही मैं आपको शो करूँगी। ठीक है, उम्मीद करती हूँ सबको समझ में आ गया होगा। अगर फिर भी कोई डाउट रह जाता है तो आप मुझसे पूछ सकते हो। Thank you students.